मरीजों को मिलेगी राहत। बीएचयू अस्पताल के ओपीडी पर बड़ा फैसला। सवा दो महीने बाद इस दिन से शुरू होगा। दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख पा रहे हैं और थंबनेल में देख चुके होंगे कि यहाँ जो बीएचयू की जो ओपीडी की सुविधाएँ हैं, वहाँ पर जो है फिर से यानी स्टार्ट कर दिया गया है। तो नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है वाह Banaras के इस यूट्यूब चैनल में, जहाँ पर हम लाते रहते हैं Banaras एवं बीएचयू से रिलेटेड सभी ब्लॉग्स। तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, जैसा कि मैं आपको बता दूँ, कोरोना की दूसरी लहर में जब केस बढ़ने लगे तो 13 अप्रैल से यहाँ ओपीडी के साथ ही इलेक्टिव ओपीडी को बंद रखने का निर्णय लिया गया था। अब ओपीडी को 23 जून से खोले जाने, यानी 23 जून यानी परसों, आज है एक ही अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, और यानी परसों यानी तेईस जून से खोले जाने और 50 मरीजों के देखे जाने का निर्णय लिया गया। एक दिन में यहाँ पर जो है 50 मरीजों को देखा जाएगा ओपीडी में। उसके बाद जो है कोरोना की दूसरी लहर में मरीजों की संख्या बढ़ने के बाद तेरह अप्रैल से बंद चल रही बीएचयू अस्पताल ट्रामा सेंटर की ओपीडी खोले जाने पर सवा दो महीने बाद फैसला हुआ। ओपीडी चलने से केवल वाराणसी ही नहीं बल्कि पूर्वांचल के विभिन्न जिलों के साथ ही बिहार, झारखंड तक के मरीजों को राहत हो गई। पचास मरीजों को देखे जाने का फैसला तो हो गया है, लेकिन ओपीडी के लिए पंजीकरण सहित अन्य बिंदुओं पर सोमवार को फैसला लिया जाएगा। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि बीएचयू अस्पताल के साथ ही ट्रामा सेंटर के सामान्य दिनों में चलने वाले ओपीडी में पाँच से छः हज़ार मरीज इलाज कराने आते लेकिन कोरोना की पहली लहर की तरह दूसरी लहर में जब केस बढ़ने लगे तो तेरह अप्रैल से यहाँ पर जो है ओपीडी को बंद कर दिया गया था और इसके साथ साथ ही इलेक्टिव ओपीडी को भी बंद रखने का निर्णय लिया गया था। इसके बाद से केवल इमरजेंसी में ही मरीज देखे जा रहे थे, यही नहीं सामान्य ऑपरेशन भी नहीं हो पा रहे थे। अब शनिवार को आईएमएस बीएचयू के निदेशक प्रोफेसर बी आर मित्तल की अध्यक्षता वाली बैठक में ओपीडी को 23 जून यानी परसों से खोले जाने और एक दिन में लगभग पचास मरीजों को जो है देखे जाने का निर्णय लिया गया है। बीएचयू अस्पताल के एमए प्रोफेसर के के गुप्ता ने बताया कि कोरोना प्रोटोकॉल का पालन हो सके इसके लिए केवल पचास मरीज ही देखे जाएंगे एक दिन में। उसके बाद जो है ओपीडी के लिए ऑनलाइन बुकिंग होगी या काउंटर से पर्चा कटाने की व्यवस्था रहेगी। इस पर प्रोफेसर गुप्ता ने बताया कि बैठक के मिनट्स स्वीकृत होने के बाद ही कुछ बताया जा सकेगा। सोमवार तक इस पर भी फैसला हो जाएगा। और दोस्तों, यहाँ पर जो है बीएचयू ट्रामा सेंटर में पहले से जो है कुछ अधिक सुविधाएं बढ़ाने की भी तैयारी चल रही है कि यहाँ पर जो है बीएचयू ट्रामा सेंटर में भी मरीजों से जुड़ी सुविधाओं को बढ़ाने की तैयारी चल रही है। इसमें इमरजेंसी में बेड बढ़ाने के साथ ही जांच के लिए लैब खोले जाने और डॉक्टरों के लिए स्किल लैब खोले जाने की योजना बन रही है। इस बारे में ट्रामा सेंटर प्रभारी प्रोफेसर सौरभ सिंह ने बताया कि ट्रामा सेंटर की इमरजेंसी यानी रेड जोन में केवल चार बेड ही स्वीकृत हैं अभी तक जो है, लेकिन इसे बढ़ा करके जो है आगे बीस करने और मरीजों की सुविधा के लिए प्राइवेट रूम की व्यवस्था।